Hi friends, welcome back to my channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो इस वीडियो के नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन आता है, उसे प्रेस कीजिए। बाद में बेल बटन आता है, उसको भी प्रेस कीजिए। आप सारे इमेजेस देख रहे हैं ना, ये सारे प्रॉब्लम्स हट जाने के लिए आज का रेमेडी है। आपका स्किन भी बहुत क्लीन होता है और क्लियर भी होता है। पिगमेंटेशन, Black spots सारे हटाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। आप देख रहे हैं नीम के पत्तियाँ। जब भी स्किन पे कोई भी दाग होते हो काले वाले, दादी माँ का नुस्खा है नीम के पत्तियाँ जी, बहुत ही अच्छा काम करता है नीम के पत्तियाँ। और ये है तुलसी के पत्तियाँ, दो भी मैं तो अच्छे से धो लिया, धो ली थी। और ये है एलोवेरा जेल। ये तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। अमेजिंग से काम करते हैं फ्रेंड्स, दाग धब्बे हटाने के लिए, स्किन uneven skin tone हो उसे भी हटाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करते हैं। इन तीन चीज़ों में तो मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होती है, इससे जो भी स्किन पे प्रॉब्लम्स है वो सारे हटाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करते हैं। ये तो तुलसी के पत्तियाँ, पत्तियाँ ले लिए थे ना, अब उसमें डालते हैं नीम के पत्तियाँ। फेस पे जो भी प्रॉब्लम आता है मेन से दाग धब्बे, ये तो बहुत ही जिद्दी से होते हैं, जल्दी से हटते नहीं। जितने भी ट्राई करो क्रीम्स पैक्स जल्दी से हटते नहीं, ये वाला ट्राई कीजिए, जल्दी से हटने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। अगर आपका स्किन क्लियर करना चाहते हो तो, और एक्ने है आपके फेस पे, जब भी आप ये नुस्खा यूज़ कर सकते हो। ये एलोवेरा पत्ते के बाजू वाले साइड्स के कांटे हटा के उसका जेल निकाल लीजिए। एलोवेरा भी अमेजिंग है फ्रेंड्स, ये हमारे स्किन पे जो भी प्रॉब्लम्स है वो हटाने के लिए और एक एंटी एजिंग जैसे काम करता है, आपको स्किन को टाइट करता है, स्किन पे जो भी प्रॉब्लम है एक मेडिसिन जैसे काम करता है। एलोवेरा जेल को भी निकाल लेते हैं। निकाल के इन तीन चीज़ों को एक मिक्सी जार में डाल के पेस्ट जैसे बना लेना है। इसमें आपको कोई भी पानी डालने की ज़रूरत नहीं होती है। हम एलोवेरा डालते हैं ना, वही पानी के जैसे ही आ, सारों को अच्छे से पेस्ट जैसे बनाता है। ये फेस पैक, फेस पैक जैसे भी बना सकते हो फ्रेंड्स। आज तो मैं इसे आइस क्यूब जैसे बना के यूज़ करूँगी। अगर आप चाहे तो इसमें ही जो भी पेस्ट बनता है ना, उसमें मुल्तानी मिट्टी डाल के पैक जैसे भी आप वन वीक तक फ्रिज में स्टोर कर सकते हो। एक ही ध्यान दीजिए, आप जब भी पत्ते धोते हो ना, उसमें वाटर नहीं होना चाहिए, उसे थोड़ा ड्राई कर लीजिए या नहीं तो पोंछ लीजिए। ऐसे करने से स्टोर हो सकता है आपका फेस पैक। हम तो आज आइस क्यूब्स बना रहे हैं ना, इसलिए ये थोड़ा बहुत पानी हो तो भी चलता है। अब मैं एक मिक्सी जार ली थी, उसमें नीम के पत्तियाँ, तुलसी के पत्तियाँ और एलोवेरा जेल, ये तीन डाल के अच्छे से घुमा लेती हूँ। एक पेस्ट जैसे बन जाता है।
ये देखिए हमारा पेस्ट बन के रेडी हो गया, हमारा रेमेडी भी रेडी हो गया है। मैं तो इसे आइस क्यूब्स ट्रे में डाल के आइस बना लूँगी। अगर आप पैक जैसे बनाना चाहते हो तो इसमें आप मुल्तानी मिट्टी डाल दीजिए, थोड़ा थिक सा अच्छे से पेस्ट जैसे बना लीजिए। आप फ्रिज में स्टोर कर सकते हो, जब चाहे जब पैक जैसे भी अप्लाई कर सकते हो। आप वैसे भी यूज़ कर सकते हो, आइस बना के ऐसे भी यूज़ कर सकते हो, आपकी मर्जी। एक बार ऐसे बना लीजिए, एक बार मुल्तानी मिट्टी डाल के पैक जैसे बना लीजिए, जैसे चाहे वैसे यूज़ कीजिए। आइस बना के यूज़ करने से ये तो स्टोर कर सकते हैं हम इजी से, और आइस क्यूब फेस पर रब करने से ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से होता है, एक एंटी एजिंग जैसे काम करता है और स्किन को भी टाइट करता है और अच्छे से निखरने लगता है, अच्छे से ग्लो आता है। मैं सारा पेस्ट तो ऐसे आइस ट्रे में डाल दी थी। आप इस पैक को इंस्टेंट भी बनाकर भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपके पास प्लांट्स नहीं हो तो आप पाउडर्स भी डाल के बना लीजिए फ्रेंड्स, अच्छा होता है। नीम का पाउडर भी मार्केट में मिलता है और तुलसी का पाउडर भी मिलता है। वो दो एलोवेरा में मिक्स करके, मिक्स करके भी आप ऐसे आइस क्यूब्स बना सकते हो, पैक भी बना सकते हो। जो मुल्तानी मिट्टी वाला बोली थी ना, वो वाला आइस ट्रे में डाल के इसे आइस क्यूब्स बना लेना है। अगर आप चाहे तो इंस्टेंट भी बनाकर भी ऐसे मसाज कर सकते हो, बहुत ही अच्छा होता है। इस आइस क्यूब्स, इस पैक को आप डेली लगाना है फ्रेंड्स, जब भी आपको अच्छे से रिजल्ट आता है। हम तो रोज़ पत्ते सारे लगाकर पेस्ट बनाकर यूज़ नहीं कर सकते ना, इसलिए तो मैं आइस क्यूब्स बना ली थी। ये आइस क्यूब्स आप आराम से वन वीक तक यूज़ कर सकते हो। सारा पेस्ट आइस ट्रे में तो डाल दी थी, इसे फ्रिज में रखे आइस क्यूब्स बना लेना है। लेकिन मैं एक चीज़ भूल गई हूँ फ्रेंड्स, हल्दी। हल्दी भी डालिए, बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आता है। पहले ही डाल के मिलाना था, मैं तो भूल गई थी, अब डालूंगी, कुछ नहीं होगा। थोड़ा थोड़ा डाल के सब अच्छे से मिक्स कर लेके हम आइस क्यूब्स बना लेते हैं। हल्दी में भी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ होते हैं, ये भी इस चेहरे पे जो भी दाग धब्बे हैं जिद्दी वाले, वो हटाने के लिए भी बहुत ही अच्छा काम करता है। आप स्किन के लिए कस्तूरी हल्दी यूज़ कीजिए, बहुत ही अच्छा होता है कस्तूरी हल्दी। मैं तो सारे आइस क्यूब्स ट्रे में डाली थी ना पेस्ट, उसमें थोड़ा हल्दी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ ऐसे। आप तो ना पहले ही डाल दीजिए, मैं तो भूल गई थी ना इसलिए ऐसे करती हूँ। आप रोज़ एक आइस क्यूब आपके चेहरे पे अच्छे से रब करिए। रब करने के बाद एक ट्वेंटी मिनट्स ऐसे ही छोड़ दीजिए, बाद में चिल वाटर से धो दीजिए। डेली ऐसे ही कीजिए, आपके चेहरे पे जो भी जिद्दी दाग धब्बे हैं वो सारे हट जाते हैं, आपका स्किन भी क्लियर होता है, बहुत ग्लो करने लगता है।
मैं तो हल्दी डाल के सारे अच्छे से मिक्स कर ली थी। अब इसको डीप फ्रिज में रख के आइस बना लेना है। एक दो तीन घंटे ही छोड़ देना है। बाद में आपका आइस क्यूब्स बन जाते हैं। ये देखिए ग्रीन ग्रीन वाले आइस क्यूब्स बन के रेडी हो गए हैं। आपके स्किन पे जो भी प्रॉब्लम है वो हटाने के लिए ये आइस क्यूब्स बहुत ही अच्छा काम करते हैं। इसमें एक आइस क्यूब्स लेके आप अच्छे से मसाज करके बाद में और एक आइस क्यूब्स लेके वो थोड़ी देर बाजू में रख दीजिए, वो तो ठंडा हो जाएगा, ठंडापन चले जाएगा ना, जब मुल्तानी मिट्टी डाल के पैक भी डाल सकते हो, जैसे भी यूज़ कर सकते हो, अमेजिंग रिजल्ट आता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए। आपके चेहरे पे दाग धब्बे हो, uneven skin tone हो, वो हटाना चाहते हो, आपका स्किन को टाइट करना चाहते हो तो ये वाले आइस क्यूब्स आप ज़रूर ट्राई कीजिए। ए, एक आइस क्यूब लीजिए, अच्छे से फेस पर रब कीजिए। रब करने के बाद एक बीस मिनट ऐसे ही छोड़ दीजिए, बाद में ठंडे पानी से धो डालिए। तुलसी, एलोवेरा और नीम के पत्ते और हल्दी, ये सारे दाग धब्बे पे अच्छे से काम करते हैं। जिद्दी से जिद्दी दाग धब्बे भी चल जाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। पर डे एक आइस क्यूब्स आराम से एक रोज़ मेहनत करके बना लेने से डेली एक आइस क्यूब काट के आराम से इजी से आपके फेस पर रब करना है। ऐसे ही डेली करना है, जब भी आपके फेस पे जो भी प्रॉब्लम है वो हट जाता है। अगर आपको कच्चे पत्ते नहीं मिलते हो तो आप पाउडर्स भी ले लीजिए। एलोवेरा जेल तो फ्रेश ही ले लीजिए। पाउडर्स तुलसी पाउडर मिलता है आपको, नीम का पाउडर भी मिलता है। पूरा आइस क्यूब हो जाने तक अच्छे से आपके फेस पर रब करना है, बाद में छोड़ देना है, धो देना है। बहुत ही अच्छा काम करता है फ्रेंड्स। अगर आपके फेस पे दाग धब्बे हो तो ये वाला रेमेडी ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छा काम करता है। आपका स्किन भी क्लीन और क्लियर होता है। जब भी पिंपल्स के मार्क्स एक्ने हो वो जाने के लिए भी ये रेमेडी बहुत ही अच्छा काम करता है। अगर आपको चाहिए तो आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई कीजिए। ये है फ्रेंड्स आज का मेरा वीडियो। मेरा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, आपके फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। ये ग्रीन ग्रीन आइस क्यूब्स तो आपका जिद्दी से जिद्दी दाग धब्बे हटाने में बहुत ही अच्छा काम करता है। ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो देखने के लिए आप सबको दिल से बहुत बहुत शुक्रिया। Thank you, thank you.